हेलो फ्रेंड्स, आज 20 जुलाई के कुछ इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन को पढ़ेंगे। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन है, बजट 2023-24 के अनुसार उज्ज्वला योजना के अंतर्गत कितने एलपीजी कनेक्शन दिए गए? ऑप्शंस हैं 8.3 करोड़, 9.1 करोड़, 9.6 करोड़, 7.6 करोड़। आपका सही उत्तर है 9.6 करोड़। बजट 2023-24 के अनुसार उज्ज्वला योजना के अंतर्गत 9.6 करोड़ लोगों को एलपीजी कनेक्शन दिए गए। यह 1 मई 2016 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उत्तर प्रदेश के बलिया में शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बजट 2023-24 के अनुसार कितने जनधन बैंक खाता खुलवाए गए? ऑप्शंस हैं उनचास पॉइंट आठ करोड़, सैंतालीस पॉइंट आठ करोड़, बावन पॉइंट दो करोड़, सैंतालीस पॉइंट पाँच करोड़। आपका सही उत्तर है सैंतालीस पॉइंट आठ करोड़। जनवरी 2023 तक सैंतालीस पॉइंट आठ करोड़ जनधन बैंक खाता खुलवाए गए। इसकी घोषणा 15 अगस्त 2014 को की गई थी और 28 अगस्त 2014 को लॉन्च किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनियन बजट 2023-24 के अनुसार कितने लोगों को प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा के अंतर्गत बीमा कवर दिए गए? ऑप्शंस हैं चौवालीस पॉइंट छः करोड़, चौबीस पॉइंट छः करोड़, बत्तीस पॉइंट तीन करोड़, तीस पॉइंट छः करोड़। आपका सही उत्तर है चौवालीस पॉइंट छः करोड़। यूनियन बजट 2023-24 के अनुसार चौवालीस पॉइंट छः करोड़ लोगों को प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा के अंतर्गत बीमा कवर दिए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 फोर्ब्स की एक सौ एक सौ अमीर स्वनिर्मित महिलाओं की सूची में कितने भारतीय मूल के बिजनेस लीडर चुने गए? ऑप्शन हैं पाँच, तीन, चार, दो। आपका सही उत्तर है चार। 2023 फोर्ब्स की 100 सबसे अमीर स्वनिर्मित महिलाओं की सूची में चार भारतीय मूल के बिजनेस लीडर चुने गए। पहली जयश्री उल्लाल जो पंद्रहवीं स्थान पर हैं, दूसरी नीरजा सेठी जो पच्चीसवीं स्थान पर हैं, तीसरी नेहा नरखेड़े जो पचासवीं स्थान पर हैं और इंदिरा नूई जो सतहत्तरवीं स्थान पर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, फोन पे ने व्यापारी भागीदारों के लिए कौन सा डिवाइस लॉन्च किया है? ऑप्शंस हैं O C R, M E R, M I C R, P O S.
आपका सही उत्तर है पीओएस। फोन पे ने व्यापारी भागीदारों के लिए पीओएस नाम की एक डिवाइस लॉन्च किया है। POS point of sale device launch किया है, जो व्यापारियों को डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और यूपीआई के माध्यम से भुगतान स्वीकार करने में सक्षम बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डेल टेक्नोलॉजीज ने भारत में एआई प्रयोगशाला शुरू करने के लिए किसके साथ हाथ मिलाया? ऑप्शंस हैं आरबीआई, इंटेल, गूगल, आईबी। आपका सही उत्तर है इंटेल। डेल टेक्नोलॉजीज ने भारत में एआई प्रयोगशाला शुरू करने के लिए इंटेल के साथ हाथ मिलाया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओडिशा कैबिनेट ने किस योजना को संशोधित करके अमा ओडिशा नवीन ओडिशा योजना को मंजूरी दी? ऑप्शंस हैं अमा गांव अमा विकास, ग्रामीण आवास योजना, बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना, ओडिशा कल्या योजना। आपका सही उत्तर है अमा गांव अमा विकास। ओडिशा कैबिनेट ने अमा गांव अमा विकास योजना को संशोधित करके अमा ओडिशा नवीन ओडिशा योजना को मंजूरी दी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कौन से शहर में राष्ट्रीय सिकल सेल अनीमिया उन्मूलन मिशन का शुभारंभ किया? ऑप्शंस हैं तमिलनाडु, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, नई दिल्ली। आपका सही उत्तर है महाराष्ट्र। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र के शहडोल में राष्ट्रीय सिकल सेल अनीमिया उन्मूलन मिशन का शुभारंभ किया। इसका उद्देश्य है दो हज़ार सैंतालीस तक सिकल सेल अनीमिया को खत्म करना। यह सत्रह राज्यों के दो सौ अठहत्तर जिले में लागू किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्ब्स के अनुसार कौन सा देश सिकल सेल अनीमिया रोग में दूसरे स्थान पर है? ऑप्शंस हैं चीन, अमेरिका, भारत, पाकिस्तान। आपका सही उत्तर है भारत। फोर्ब्स के अनुसार भारत देश सिकिल सेल अनीमिया रोग में दूसरे स्थान पर है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन रिपोर्ट के अनुसार मध्य प्रदेश में सिकल सेल अनीमिया का बोझ सबसे अधिक है। Next question, Burgundy private Hurun India 500 list के अनुसार सबसे मूल्यवान प्राइवेट कंपनी कौन है? ऑप्शंस हैं Tata consultancy services, Reliance industries, Airtel, HDFC.
आपका सही उत्तर है Reliance Industries. Burgundy private Hurun India 500 list के अनुसार रिलायंस इंडस्ट्रीज सबसे मूल्यवान प्राइवेट कंपनी है। अरबपति मुकेश अंबानी की रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड देश की सबसे मूल्यवान प्राइवेट कंपनी है। हुरून द्वारा यह जारी किया गया है कि 16.4 लाख करोड़ रुपए के साथ रिलायंस भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कंपनी ने साइबर वोल्टेज बीमा योजना लॉन्च की? ऑप्शंस हैं Bajaj Allianz general insurance, Bharti AXA general insurance, SBI general insurance, Kotak Mahindra general insurance. आपका सही उत्तर है SBI general insurance. SBI general insurance ने हाल ही में साइबर वोल्टेज बीमा योजना शुरू की है, जो साइबर जोखिमों और हमलों से होने वाले वित्तीय नुकसान को कवर करती है। Next question, sir Winston Churchill leadership पुरस्कार हाल ही में किस नेता को प्रदान किया? ऑप्शंस हैं Joe Biden, Narendra Modi, Volodymyr Zelensky, Jacinda Ardern. आपका सही उत्तर है वोलोडिमिर जेलेंस्की। ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने यूक्रेनी राष्ट्रपति वोलोडिमिर जेलेंस्की को sir Winston Churchill leadership award दिया गया। चर्चिल नेतृत्व पुरस्कार पहली बार वर्ष 2006 में प्रदान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश स्वर्णिम हिमालय अभियान से जुड़ा है? ऑप्शंस हैं असम, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल। आपका सही उत्तर है हिमाचल प्रदेश। स्वर्णिम हिमालय अभियान हिमाचल प्रदेश से प्लास्टिक कचरे को हटाने के लिए आयोजित किया जाता है। यह अभियान हीलिंग हिमालय टीम द्वारा शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खबरों में देखा गया कार्बन कैलकुलेटर फीचर किस कंपनी से जुड़ा है? ऑप्शंस हैं मेटा, मास्टर कार्ड, अमेजॉन, माइक्रोसॉफ्ट। आपका सही उत्तर है मास्टर कार्ड। वैश्विक भुगतान और प्रौद्योगिकी कंपनी मास्टर कार्ड भारतीय बैंकों के लिए कार्बन कैलकुलेटर सुविधा शुरू करने के लिए तैयार है। स्वीडिश फिनटेक डोकोनॉमी के सहयोग से विकसित मास्टर कार्ड कार्बन कैलकुलेटर वर्तमान में 25 से अधिक देशों में उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोप 27 जलवायु पर 27वीं वार्षिक संयुक्त राष्ट्र बैठक का मेजबान कौन सा देश है? ऑप्शंस हैं भारत, मिस्र, दक्षिण अफ्रीका, चीन।
आपका सही उत्तर है मिस्र। जलवायु पर संयुक्त राष्ट्र की 27वीं वार्षिक बैठक कोप 27 पार्टियों का सम्मेलन 6 से 18 नवंबर तक मिस्र के शर्म अल शेख में होगी। यह पांचवी बार होगा जब अफ्रीका में जलवायु सम्मेलन की मेजबानी की जा रही है। कोप 27 मुख्य तीन क्षेत्रों में ध्यान केंद्रित करेगा: उत्सर्जन को कम करना, देशों की जलवायु को परिवर्तन निपटने में तैयार रहना, जलवायु गतिविधियों के लिए विकासशील देशों के लिए तकनीकी सहायता और वित्त पोषण हासिल करना। तो दोस्तों, आज हम लोगों हम लोगों ने इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को पढ़ा। इसी तरह के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को जानने के लिए PUJA CLASSES के साथ जुड़े रहिए और चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।